अरमान Preesha को हासिल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है, लेकिन लगता है कि इन दोनों की जोड़ी तो ऊपर से ही नहीं बनी, क्योंकि रुद्राक्ष और Preesha ना चाहते हुए भी हर बार मिल जाते हैं और अरमान लाख कोशिश करने के बावजूद भी Preesha को अपने पास रोकने में नाकामयाब रह रहा है। आने वाले ट्रैक में आप देखेंगे कि बहुत जल्द Show में होने वाला है एक बड़ा तमाशा और फिर शुरू होगी रुद्राक्ष और Preesha की एक नए सिरे से नई कहानी। देखेंगे आप आने वाली कहानी में कि अरमान रुद्राक्ष और Preesha के बीच में गलतफहमी क्रिएट करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करेगा, लेकिन यहाँ पर सारांश इन दोनों के रिश्ते की एक मजबूत कड़ी बनकर इन दोनों का रिश्ता बचाने वाला है। यहाँ पर रुद्राक्ष और Preesha का जो बॉन्ड है वो शुरुआत से लेकर अब तक सिर्फ और सिर्फ सारांश की वजह से ही है और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी है, लेकिन अरमान अपनी गलती से खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी भी मारने वाला है, जिसके बाद Preesha के सामने अरमान का सारा सच भी निकल कर आ जाएगा और वो Show का नया विलन बनता हुआ भी नजर आएगा। अब आप देखेंगे कि कैसे अब समय आ गया है अरमान की घटिया साजिशों का एक्सपोज होने का और बहुत जल्द आपको Show मेकर्स यही करवाते हुए नजर आएंगे। आप देखेंगे कि कैसे सानिया भी काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गई है रुद्राक्ष को हासिल करने के चक्कर में, तो वहीं अरमान भी Preesha के लिए काफ़ी ज़्यादा बेताब है, बेकरार है। फ्रस्ट्रेशन लेवल दोनों का इतना ज़्यादा हाई हो जाएगा, आने वाले सोर्सेस की माने तो दोनों आपस में ही लड़ते हुए एक दूसरे की पोल खोलते हुए यहाँ पर नज़र आएंगे। वो कहते हैं ना कि जब समय बुरा होता है, जब वक्त बुरा होता है, कितना भी आप कोशिश क्यों ना कर लो, लेकिन आपके बस में चीज़ें होती ही नहीं हैं। और ऐसा ही कुछ होने वाला है अरमान और सानिया के साथ भी, जो अपनी ही लड़ाई में खुद ही हार जाएंगे और दोनों आपस में एक दूसरे को एक्सपोज करेंगे। और बस उसके बाद Preesha अरमान को सीधा भेज देगी जेल और फिर रुद्राक्ष, Preesha और हमारा प्यारा सारांश अपनी हंसी खुशी ज़िंदगी एक बार फिर से जीते हुए नजर आएंगे। और एक बार फिर से इन तीनों को एक फैमिली के तौर पर देखना बहुत ही ज़्यादा खुशी से हमें बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग होने वाला है, क्योंकि Show मेकर्स एक बार फिर से कहानी को जहां से शुरू किया था वहीं पर लेकर आने की प्लानिंग कर रही हैं। वेल, कितने एक्साइटेड हैं आप इस खूबसूरत ट्रैक के लिए, कमेंट ज़रूर करें। साथ ही इस वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।